Ankita की खुदकुशी की कोशिश और अपने परिवार पर लगाए गए अंकिता के आरोपों पर अंकिता के ससुर और बीजेपी सांसद kaushal kishore ने सफाई दी है। kaushal kishore ने कहा कि अंकिता के लगाए आरोप उनकी और उनकी पत्नी की छवि को खराब करने की कोशिश है। तो बहू के आरोपों पर सांसद की सफाई, मेरी और मेरी पत्नी की छवि खराब करने की कोशिश, अंकिता के लगाए सारे आरोप बेबुनियाद हैं। ससुराल वालों ने मेरे पति Ayush को गायब कराया, यह अंकिता का आरोप। लव मैरिज की गई थी। kaushal kishore जी जब abp के साथ जुड़े थे तो उन्होंने कहा था कि वो इस शादी से नाखुश थे और अंकित ने अपने ही ऊपर गोली चलवाने के लिए अपने साले के साथ साजिश रची थी। और अब ये पूरा मामला पारिवारिक लड़ाई की तरफ बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। सास ससुर अपने रसूख का फायदा उठा रहे हैं, ये बहू अंकिता का आरोप है। उधर Ayush ने भी कहा था कि मेरी पत्नी ने मुझे फंसाया है। बीजेपी सांसद ने कहा कि मेरी और मेरी पत्नी की छवि खराब करने की कोशिश मेरी बहू के द्वारा। सुन लेते हैं क्या कुछ कहा।
कल मुझे पता चला कि सड़क पे आकर के वहाँ एक दूसरा जो घर है मेरा उस पर सड़क पे आकर के उसने अपना ड्रामेबाजी शुरू की और आत्महत्या करने की धमकी दी। ये जो कर रही है ये हमारी और हमा मेरी पत्नी जो विधायक हैं जयदेवी कौशल, उनकी छवि धूमिल करने का काम कर रही है। Ayush के खिलाफ लगातार वो खुद बोल रही है। अब जहाँ तक वो हम लोगों की बात बात कर रही तो हम लोगों से क्या लेना देना इस मैटर से। कोई मेरी मर्जी से शादी किया था ना Ayush ने ना उसने, इन लोगों ने अपनी मर्जी से शादी किया। हाँ, घर छोड़ करके जा कर के अलग जा कर के रहे, अलग जा कर के अपना वो शेल्टर लिया। हम लोगों से कोई इस मैटर से मतलब ही नहीं है। मैं अभी ये नहीं जान पाया हूँ कि कौन उनके पीछे हैं। दो लड़के आए थे उसके साथ में कल यहाँ पर पूछ रहे थे वो लड़के कौन हैं जो उसके साथ आए थे गाड़ी से, और पूछ रहे थे कि Ayush कौन है, कहाँ रहता है, क्या है। उसी लड़की के साथ आए थे, वही लोग होंगे। वो कि कौन लोगों ने लगाया, इसकी जांच होनी चाहिए।
सो सांसद साहब की जो बहू है वो उन्हीं के ऊपर आरोप लगा रही है। उधर सांसद का ये कहना है कि मुझे और मेरी पत्नी को बदनाम करने की ये साजिश है। ग्राफिक्स के जरिए पूरा मामला हम आपको समझा देते हैं। बीजेपी के सांसद kaushal kishore के बेटे Ayush पर गोली चली थी। उसके बाद दो मार्च की रात सांसद के बेटे पर जब ये गोली चली उसके बाद जांच शुरू हुई पुलिस की। पुलिस का यह खुलासा कि सांसद के बेटे ने खुद अपने ऊपर गोली चलवाई अपने साले के साथ। इसमें अंकिता के भाई का नाम सामने आया था। गोली चलाने के आरोप में सांसद के बेटे अंकित के साले को गिरफ्तार कर लिया गया। अंकित फरार रहा। गोलीकांड के बाद सांसद का बेटा अस्पताल से गायब हो गया था। Ayush, माफ कीजिए, Ayush नाम है बेटे का। बहू ने सांसद ससुर पर पति को पनाह देने का आरोप लगाया था।
और उसके बाद सांसद की सफाई सामने आई, सांसद का बेटा सामने आया, पत्नी अंकिता पर आरोप लगाए और अब पत्नी अंकिता ने, Ayush की पत्नी ने नस काटकर आरोप लगाए। सांसद की बहू ने भी पति Ayush पर मारपीट का आरोप लगाया। कल Ayush ने थाने जाकर अपना बयान दर्ज कराया। जब से हाई प्रोफाइल ड्रामा का ये मामला सामने आया है तब से हर किरदार के अलग अलग दावे हैं। आपको सुनवाते हैं सांसद kaushal kishore, उनके बेटे Ayush और Ayush की पत्नी अंकिता के बयान।
मैं बस पढ़ना चाहती थी, मैंने उसे बोला कि मुझे पढ़ना है और फिर उसने मुझे मारा था। ये सारी चीज़ें हुई जब, तो उसके एक हफ्ते पहले से मुझे दो तीन बार उसने बहुत गंदे तरीके से मारा था। तो मैं मेरे घर चली गई थी, घर पे जाने के बाद मुझे वहाँ से लेकर के भी आया। तो उसने मुझे बहुत गंदे तरीके से मारा, उल्टा बोला कि आ, मेरे पापा के पास बहुत ज़्यादा पावर है, तुम कुछ नहीं कर पाओगी, ये मेरा क्षेत्र है। अपने घर के पास अपनी गा, गाड़ी उसने पार्क करी, उसमें मुझे मारा और मुझे बोला कि मैं तुमको यहाँ पे मार के गाड़ दूंगा, कुछ नहीं कर पाओगी तुम।
जब तक मेरे पास पैसा रहा, चार महीने मेरी ज़िंदगी बहुत अच्छी गई, बहुत अच्छी कटी। मैं छः महीने पहले मैं शान से जीता था, लेकिन इस लड़की ने मुझे ऐसा फंसाया, आज ये मेरे मेरे पिताजी को उनसे कह रही मुझे बहू का दर्जा चाहिए।
अगर तुम शादी नहीं करना चाहती थी तो तुमको उसके खिलाफ कार्रवाई करनी चाहिए थी कि हम नहीं करेंगे, अपने माँ बाप को बताना चाहिए थी, या हम लोगों से जिक्र करना चाहिए था कि बाप का नंबर दो, पापा का नंबर दो अपने, और हम बात करेंगे कि ज़बरदस्ती कर रहा है, ये उनको कहना चाहिए था। तो ये तुमने क्यों इस तरीके की बात नहीं की? तुमने कहा कि हाँ ठीक है हम शादी करेंगे और खुद जा कर के शादी कर ली। हम उनको अपनी बहू नहीं मानते, वो Ayush की पत्नी है, हम उनको बहू नहीं मानते क्योंकि हमारा उनसे कोई लेना देना नहीं है।
तो आपने सभी पक्षों को सुना, अब आपको सुनवा देते हैं अंकिता का वो वायरल बयान जो आत्महत्या की कोशिश से पहले उन्होंने दिया था और कई संगीन आरोप ससुराल वालों पर लगाए थे।
झूठे झूठे आरोप लगा दिए सबने मिलके। मेरी कोई गलती नहीं थी, मैंने कहाँ गलती करी थी? तुम्हारे साथ रही इसलिए गलती करी, तुम्हारे साथ शादी करी इस चीज़ की गलती करी। खुश थी मैं जैसे भी थी, तूने गलत कर दिया मेरे साथ, जीने की कोई वजह नहीं छोड़ी, कुछ नहीं छोड़ा। कितना लड़ू सबसे, क्योंकि तुम्हारे पापा सांसद है ना, तुम्हारी माँ विधायक है, मैं कुछ नहीं कर सकती, कहीं जाऊंगी कोई सुनेगा नहीं, मैं किसी से लड़ नहीं सकती। मेरे पास कुछ छोड़ा नहीं तुमने, मैं जी हूँ, मैं जीने लायक नहीं छोड़ा। तुम्हारे घर वालों ने मुझे जीने लायक नहीं छोड़ा।
तो अब इस पूरे मामले में तीन किरदार निकलकर सामने आ रहे हैं। Ayush, जिसने अपने ऊपर गोली चलवाई, उसके साले की गिरफ्तारी हुई और पुलिस ने खुलासा किया कि Ayush की साजिश थी। सांसद kaushal kishore का ये कहना है कि बेटे ने चार महीने पहले लव मैरिज कर ली थी और वो अलग रहता था, उनका इस मामले से कोई लेना देना नहीं। लेकिन अब बहू का बयान सामने आया है। बहू का ये कहना है कि Ayush भी उनको मारता पीटता था और परिवार वालों ने ही Ayush को गायब किया है। तो ये तीन किरदार निकलकर सामने, मामला उलझता हुआ नजर आ रहा है इस समय। हालांकि पुलिस की जांच में ये साफ हो चुका है कि Ayush ने खुद साजिश रचकर अपने साले के साथ अपने ऊपर गोली चलवाई थी।
ABP news आपको रखे आगे।